अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, kitchen queen by Shahista Bagwan channel में आप सबका स्वागत है। आज मैं आई हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ। आज मैं बना रही हूँ sitafal rabdi, वो भी मेरी स्टाइल में। तो चलिए देखते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाइए। पास वाली बेल आइकन को दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी।
ये देखिए, मैं डेढ़ लीटर दूध ली हूँ। दूध को गर्म होने के लिए रखी हूँ।
Five minutes later.
ये देखिए, दूध को बॉईल आ चुका है। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। इसे हमें थोड़ी थोड़ी देर में चलाते ही रहना है।
Fifteen minutes later.
अब इसमें हम दो वाटी यानी सौ ग्राम चीनी डालेंगे। आप अपने मीठापन के हिसाब से चीनी डालिए। अब इसे हम मिला के लेंगे।
Fifteen minutes later.
ये देखिए, मैं गर्म दूध ली हूँ। इसमें केसर डालना है और इसे 10 मिनट तक भिगोने के लिए रखना है। अब इसमें हम केसर वाला दूध डालेंगे। ये ऑप्शनल है। इसे हम अच्छी तरह से मिला के लेंगे। इसे हमें थोड़ी थोड़ी देर में हिलाते ही रहना है।
Fifteen minutes later.
ये देखिए, दूध का कलर चेंज हो चुका है और ये देखिए दूध को कितना गाढ़ापन आ चुका है। दूध की क्वांटिटी कम हो चुकी है। इसे हमें एक घंटे तक पकाते ही रहना है मीडियम फ्लेम पर।
One hour later.
ये देखिए, दूध की क्वांटिटी कम हो चुकी है और ये देखिए मलाई कितनी आ चुकी है। ये देखिए, मैं इलायची और चीनी की पाउडर बना के ली हूँ। ये हम एक चम्मच डालेंगे। इसे हम मिला के लेंगे। अब इसमें हम काजू, बादाम, पिस्ता को मैं बारीक चॉप करके ली हूँ। अब इसमें हम डालेंगे। आप अपने मन पसंदीदा ड्राई फ्रूट डालिए। इसे हम अच्छी तरह से मिला के लेंगे।
Five minutes later.
ये देखिए, हमारी rabdi बन चुकी है। अब हम फ्लेम बंद करेंगे। rabdi बनने में दो घंटे लगते हैं। rabdi को हम ठंडी होने के लिए रखेंगे। ये देखिए, मैं तीन पके हुए sitafal ली हूँ। sitafal को अब हम दो पार्ट में कट करेंगे। एक बाउल के ऊपर हम छन्नी रखेंगे और उसके ऊपर हम ये सीड और पल्प डालेंगे।
ये देखिए जो पल्प है बिना सीड का, उसे हम निकाल के लेंगे। अब इसे हम हिलाते रहेंगे। आप इसे चम्मच के मदद से हिला सकते हो। ऐसे हिलाने से जो सीड पे पल्प है वो आसानी से निकलता है। ये देखिए जो पल्प है वो हम एक बाउल में निकाल के लेंगे। ये देखिए rabdi ठंडी हो चुकी है और माशाअल्लाह थिकनेस एकदम परफेक्ट है। अब इसमें हम sitafal का पल्प डालेंगे। इसे अच्छी तरह से मिला के लेंगे। ये देखिए हमारी क्विक एंड इजी sitafal rabdi ready हो चुकी है। ये खाने में बहुत ही yummy लगती है। आप ये recipe ज़रूर try कीजिए। आपको ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आपको आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे Like कीजिए, share कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। फिर मिलूँगी एक नए recipe के साथ। चलो अल्लाह हाफिज़।